आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं yes bank स्टॉक के बारे में और साथ में डिस्कस करेंगे एनएचपीसी को। Yes Bank के स्टॉक में टेक्निकली हमने एक वन साइडेड अपट्रेंड दिखा, इसके बाद देखेंगे तो ये हायर लेवल के आसपास रिटेस्ट कर रहा है और एक रिटेस्टमेंट 14-15 रुपीज तक का लेवल दिख सकता है। इस स्टॉक में पिछले वन वीक का रिटर्न माइनस थ्री फोर परसेंट तक का डाउन ट्रेंड कंसोलिडेशन रहा है। हालांकि डिलीवरी देखें तो इस स्टॉक में डिलीवरी अभी भी 40 परसेंट तक का दिख रहा है। जिस प्रकार से बैंक निफ्टी के ट्रेंड देखेंगे बियरिश है, आज बैंक निफ्टी में मोर देन वन परसेंट की गिरावट दिखी। वहीं देखेंगे कि Yes Bank अभी भी माइनस दो परसेंट के आसपास यानी सेवनटीन के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। इस समय शॉर्ट टर्म ट्रेडर बाइंग करने से बचेंगे। फिफ्टीन रुपीज के आसपास का एक अपॉर्चुनिटी हो सकता है स्टॉक में लॉन्ग करने के लिए। और हमने ऑलरेडी भी कहा था शॉर्ट टर्म ट्रेडर यहाँ थोड़ा बहुत पार्शियल प्रॉफिट करते हुए दिख सकते हैं, जिसके कारण स्टॉक में एक रिट्रेसमेंट दिखेगा। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा पर्सनल जो टारगेट है वो श्योरली इस स्टॉक में जो 24 टू 30 तक के target within maximum one to two month में दिख सकता है और more than six to eight month के लिए होल्ड करते हैं तो 30 प्लस 35 40 तक के इजीली लेवल्स दिख सकते हैं। इसके साथ ही हमने दूसरा स्टॉक आपसे कहा है एनएचपीसी। एनएचपीसी को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि आज क्लासा के तरफ से इस स्टॉक का बाइंग रेटिंग टारगेट 51 का दिया गया है। ये आ, कहा गया है कि ग्रीन यूटिलिटी और एक डिकेड डिकेडल ग्रोथ को लेकर के ये रिन्यूअल यूटिलिटी में आ, काफी बेहतर करते हुए दिख रही है, जिसके कारण फोरकास्ट रेवेन्यू ग्रोथ देखें तो 131 परसेंट का रहा है एफ वाई ट्वेंटी टू से एफ वाई ट्वेंटी सेवन का, against 50 percent growth in five year. और इस समय देखेंगे तो ट्रेंड भी काफी बुलिश है, कप एंड हैंडल पैटर्न बनाते हुए दिख रहा है और easily as per technical analysis भी इस स्टॉक में 52 से लेकर के 60 तक के level within maximum second month के लास्ट तक या फिर थ्री टू फोर मंथ में दिख सकता है।